इस वीडियो में उदाहरण दो का हल करेंगे। देखिए इसमें क्या कहता है, निम्नलिखित में वे संख्याएं कौन सी है जो पूर्ण घन है, यदि नहीं है तो वह छोटी संख्या निकालिए जिससे गुना करने पर वह पूर्ण घन बन जाए। देखिए एक उदाहरण के द्वारा इसे समझाने का कोशिश करते हैं। देखिए दो अन्य उदाहरण ले लेते हैं। देखिए एक ले लेते हैं सत्ताईस और दूसरा उदाहरण ले लेते हैं पच्चीस। देखिए अब देखिए ये पूर्ण घन संख्या है तो कैसे पता करेंगे, तो सबसे पहले देखिए इसका अभाज्य गुणन खंडन ज्ञात करेंगे। अब देखिए गुणन खंडन और गुणनखंड में क्या अंतर है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए इसको समझ लेते हैं। जैसे आठ का गुणनखंड क्या होगा, देखिए आठ का गुणनखंड, आठ का गुणनखंड देखिए एक दो चार और आठ, यानी एक से इसको भाग देंगे तो पूरा पूरा भाग लग जाएगा, विभाजित हो जाएगा दो से भी चार से और आठ से, तो ये हो गया आठ का गुणनखंड। ठीक है, अब गुणनखंडन इसको समझते हैं। देखिए गुणनखंडन, तो देखिए आठ को हम ऐसे लिख सकते हैं दो गुना चार, तो ये क्या हो गया आठ का गुणनखंडन। ठीक है, ये हो गया आठ का गुणनखंडन। देखिए गुणनखंडन क्या होता है, गुणनखंड को गुणनफल के रूप में लिखना होता है। ठीक है, ये हो गया गुणनखंडन। इंग्लिश में इसको बोलते हैं प्राइम फैक्टर, देखिए फैक्टराइजेशन बोलते हैं, और अभाज्य गुणनखंडन को बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। अब देखिए इसको अभाज्य गुणनखंडन के रूप में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखिए दो और इस चार को तोड़ देंगे, जैसे लिख देंगे दो गुना दो, तो ये हो गया अभाज्य गुणनखंडन। ठीक है, इस ये क्या हो गया अभाज्य गुणनखंडन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन। तो इस प्रकार देखिए आठ क्या है, घन संख्या है, क्योंकि इसको देखिए गुणनखंड देखिए दो, इसको तीन बार नहीं, इस प्रकार इसको क्या बोलते हैं त्रिक। अगर जोड़ा बनता है जैसे दो गुना दो, ये क्या हो गया युग्म हो गया, इसको बोलेंगे युग्म और इसको बोलेंगे त्रिक। ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे त्रिक, तीन तो है, और जैसे दो तो रहता है युग्म, इसको बोलते हैं जोड़ा युग्म। तो इस प्रकार त्रिक अगर होगा तो देखिए सत्ताईस का अभाज्य गुणन खंडन निकालते हैं। ठीक है, यानी देखिए ये क्या, इसको गुणनखंड गुणनखंडन बोलेंगे और इसको बोलेंगे अभाज्य गुणनखंडन, क्योंकि देखिए प्रत्येक गुणनखंड एक अभाज्य संख्या है, लेकिन यहाँ चार अभाज्य संख्या है नहीं है। ठीक है, तो उसी प्रकार देखिए सत्ताईस का सत्ताईस का गुणनखंडन निकालेंगे, अभाज्य गुणनखंडन, तो देखिए तो सत्ताईस को ऐसे लिख सकते हैं, देखिए तीन गुना तीन गुना तीन। तो यहाँ देखिए अभाज्य गुणनखंडन में गुणनखंडों का त्रिक बन रहा है, देखिए गुणनखंड का त्रिक बन रहा है, देखिए तीन तो बन रहा है, इसका मतलब ये पूर्ण घन संख्या है, ठीक है। लेकिन पच्चीस का देखिए, अगर पच्चीस का गुणनखंडन उसी तरह अभाज्य गुणनखंडन ज्ञात करेंगे, पाँच पचे पच्चीस, तो देखिए पच्चीस का अभाज्य गुणनखंडन पाँच गुना पाँच, यहाँ त्रिक नहीं बन रहा है, यानी तीन तो नहीं है, ठीक है, यहाँ युग्म बन रहा है, त्रिक नहीं बन रहा है। यानी इस संख्या को पच्चीस को किससे गुना कर देंगे, और एक तो पाँच, यानी पच्चीस को पाँच से गुना कर देंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ पच्चीस। तो एक सौ पच्चीस का अभाज्य गुणन खंडन जब ज्ञात करेंगे तो देखिए यहाँ से त्रिक बन जाएगा, तीन तो पाँच आ गया। तो प्रश्न में वही बोला है, कहता पूर्ण घन है, यदि नहीं है तो वह छोटी संख्या निकाली जिससे गुना करने पर वह पूर्ण घन बन जाएगा। यानी इसमें देखिए और एक तो यानी पाँच से गुना कर देंगे तो ये पूर्ण घन बन जाएगा, ठीक है। लेकिन ये देखिए पूर्ण घन है क्योंकि यहाँ त्रिक बन रहा है, ठीक है। तो इस चीज को समझना चाहिए। अब समझ में आ गया। अब देखिए इसको हल करते हैं। तो देखिए उसी प्रकार सात सौ उनतीस इसका अभाज्य गुणनखंडन ज्ञात करेंगे। तो इस प्रकार देखिए कहीं कहीं किताब में गुणनखंड लिखा है, कहीं गुणनखंडन लिखा है, इससे आपका मन में थोड़ा कंफ्यूजन आ सकता है, लेकिन इसका सही आंसर गुणनखंडन होगा, ठीक है। तो इस प्रकार देखिए एक दो तीन चार पाँच छः तो तीन आ गया। तो देखिए तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन, तो देखिए यहाँ देखिए त्रिक बन रहा है, यहाँ भी त्रिक बन रहा है, ठीक। तो यहाँ लिखेंगे देखिए सात सौ उनतीस के अभाज्य गुणनखंडन गुणनखंडन में अभाज्य गुणनखंडों अभाज्य गुणनखंड के त्रिक बनते हैं, त्रिक बनते हैं। अभी समझाएँ त्रिक क्या होता है, ठीक है। यानी इतना के अभाज्य गुणनखंडन में ये क्या हो गया, अभाज्य गुणनखंडन में अभाज्य गुणनखंड के ये सब क्या है, ये सब अभाज्य गुणनखंड तीन क्या अभाज्य संख्या। तो अभाज्य गुणन देखिए अभाज्य गुणनखंड के त्रिक बनते हैं, ठीक है। अतः अतः सात सौ उनतीस एक पूर्ण घन संख्या है, या पूर्ण घन बोल सकते हैं, ठीक है, पूर्ण घन है, यानी पूर्ण घन संख्या है सात सौ उनतीस, क्योंकि अभाज्य गुणनखंडों के त्रिक बन रहा है, ठीक। अब इसका देखिए, इसका भी इसी प्रकार गुणनखंडन ज्ञात करना है, अभाज्य गुणनखंडन। तो देखिए तिरपन तिरपन हजार दो सौ चालीस, देखिए इसका अभाज्य गुणनखंडन ज्ञात करेंगे तो इस प्रकार होगा। समय बचाने के लिए इसको पहले लिख लिए।
देखिए दो गुना दो गुना दो गुना पाँच गुना ग्यारह गुना ग्यारह, ठीक है। देखिए अब यहाँ देखिए इसके अभाज्य गुणनखंडन में यहाँ त्रिक बन रहा है, यहाँ भी त्रिक बन रहा है, लेकिन पाँच का त्रिक नहीं बन रहा है, ठीक है। तो देखिए इसको इस प्रकार लिखना है, तो देखिए इस प्रकार लिखना है, इतना के अभाज्य गुणनखंडन में पाँच का त्रिक नहीं बनता, इसमें पाँच का त्रिक नहीं बन रहा, यानी पाँच का त्रिक बनाने के लिए क्या करेंगे, पाँच गुना पाँच करना होगा, यानी और दो तो पाँच से गुना करेंगे तो क्या होगा, यानी पच्चीस से इस संख्या को गुना कर देंगे तो ये पूर्ण घन हो जाएगा। तो इतना के अभाज्य गुणनखंडन में पाँच का त्रिक नहीं बनता, इसलिए इतना पूर्ण घन संख्या नहीं है, ठीक है। वह छोटी संख्या, प्रश्न में क्या बोला, देखिए यदि नहीं है तो वह छोटी संख्या निकालिए, तो वह छोटी संख्या क्या होगा, इसलिए वह छोटी संख्या हो जाएगा पाँच गुना पाँच, यानी इसमें और दो तो पाँच रहता तो ये पूर्ण घन होता, तो वह छोटी संख्या पाँच गुना पाँच बराबर पच्चीस होगा, ठीक है, ये पच्चीस होगा। तो इस प्रकार आंसर निकल गया, पाँच गुना पाँच यानी पच्चीस। ठीक है, वीडियो अंत करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट करें।